हेलो एवरीवन, आज हम अपने इस वीडियो में करेंगे class seventh English theenglishchannelbook का chapter 2 Tippitty the Flying Squirrel का पार्ट 2। पार्ट 1 का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ ही साथ इस चैप्टर के सोल्यूशन का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए इसका पार्ट 2 स्टार्ट करते हैं। Tippitty was the means of my solving a problem in natural history regarding which a controversy raged for many months. Author जो हैं वो नेचुरलिस्ट थे और कंट्रोवर्सी मीन्स होता है विवाद। वो कहते हैं कि तिप्पति मेरे लिए प्राकृतिक इतिहास की एक समस्या को हल करने का एक ऐसा माध्यम थी जिसके संबंध में कई महीनों से विवाद चल रहा था। The Himalayan nutcracker Nucifraga hemispila had been credited with the holes one frequently found in the walnuts in the Himalayas. Himalaya में पाए जाने वाले अखरोटों में अक्सर पाए जाने वाले छेदों का श्रेय हिमालयन नटक्रैकर, जो एक तरह की बर्ड्स होती हैं, उनको दिया जा रहा था। I tested the truth of the assertion by placing walnut under a tree where a pair of nutcracker used to come. यहाँ पर नरेटर कहते हैं, मैंने एक पेड़ के नीचे अखरोट को रखकर इस दावे की सच्चाई का परीक्षण किया। यानी जो ये असर्शन था जिसमें कोई प्रूफ नहीं था कि इसमें छेद करने वाली वो बर्ड्स हैं, तो मैंने उसे टेस्ट किया कि अखरोट जो हैं मैंने पेड़ के नीचे रखे और जहाँ पे नट क्रैकर्स का एक जोड़ा यानी एक पेयर जो है हमेशा अक्सर आया करता था। After this a few nuts were collected in which Tippitty had already made the holes and placed under the same tree and carefully watched. लेकिन वहाँ जोड़ा तो आया, मगर उसने उस मेवे को पलटने की कोशिश भी नहीं करी, उसे तोड़ने की कोशिश भी नहीं करी। इसके बाद कुछ वॉलनट को एकत्र किया गया जिसमें तिप्पति ने पहले से ही छेद कर दिया था और नरेटर ने उन, अ, वॉलनट्स को पेड़ के नीचे रख दिया और फिर उसे ध्यान से देखा। इन ड्यू कोर्स, कुछ समय बाद, the birds came along and at once selected the bored walnut and began pecking at them and working their beaks inside the holes. उन्होंने फिर से ऑब्जर्व किया कि वो चिड़ियाँ वहाँ पर आईं और उन्होंने वही टूटे हुए वॉलनट, जो छेद किए हुए वॉलनट थे, उनको चुना और उनमें अपनी चोंच से पैक करने लगी। पैक यानी अपनी चोंच मारने लगी और उस पर काम करने लगी, लेकिन उन्होंने खुद से वो होल नहीं बनाए थे। Flying squirrel Flying squirrel are said to lap their drink, but Tippitty was much too ladylike to make such fuss over her milk. कहा जाता है कि जो फ्लाइंग स्क्वायरल्स हैं, उड़ने वाली गिलहरियाँ, वो अपना ड्रिंक को गटक जाती हैं, लेकिन Tippitty जो है वो लेडी लाइक थी, इसलिए वो अपना दूध के साथ ऐसा कोई भी मेस नहीं करती थी। और उसको वो जिस तरीके से कहा जाता है कि वो गिलहरियाँ अपना दूध गटक जाती हैं, Tippitty ऐसा बिल्कुल भी नहीं करती थी। She was usually in rather a hurry for it and consequently more of her face went into the saucer than was intended by nature, with the result that a certain amount of liquid went up her nose and made Tippitty sneeze and splutter. अब ऐसा नहीं करती थी तो वो आमतौर पर क्या करती थी, उसको इतनी जल्दी होती थी पीने की कि परिणाम स्वरूप उसके चेहरे का जितना भी हिस्सा था वो उस सॉसर में यानी उस तश्तरी में चला जाता था और एक निश्चित अमाउंट में जो एक तरल पदार्थ होता था वो उसकी नाक में चला जाता था। इससे Tippitty को छींक आ जाती थी और वो छटपटाने लगती थी। कभी-कभी उसे उस दूध को अच्छे पीने के प्रयास भी करती थी, लेकिन वो ऐसा कर नहीं पाती थी। She really settled down, have a good drink, but when she did, she got her lips well into the milk and no attempt was made to lap. और फिर वो उसे गटकने की कोशिश नहीं करती थी क्योंकि वो परेशान हो जाती थी, छटपटा जाती थी और ऐसी कोई भी कोशिश नहीं करती थी। She frequently accompanied by me and the dogs for the afternoon stroll after being ruthlessly pulled out of her box. वह अक्सर दोपहर की सैर के लिए मेरे और मेरे कुत्तों के साथ चलती थी। उसे आसानी से नहीं ले जाया जा सकता था, उसे रदलसली यानी उसे घसीट कर मैं हमें उस डिब्बे से जिसमें वो रहती है बॉक्स से निकालना पड़ता था। For the first hundred yard or so she was perfectly happy. सौ यार्ड तक तो वो बहुत खुश रहती थी। Jumping along behind and flying squirrels natural mode of progression when on the ground is succession of jump. जब वो लोग ज़मीन पर रहती हैं तो वो फुदक फुदक के चलती हैं और not the graceful little hop and striped squirrel but rather a lumbering gallop with the all four feet in the air at the same time the tail held straight up in the air and the last four inches so curling over. तो वो जब चलती थी तो फुदक फुदक के चलती थी। थोड़े समय के लिए तो वो बहुत खुश होती थी, लेकिन जो गिलहरी हैं वो छोटी-छोटी छलांग लगाती हैं, बल्कि एक समय में चारों पैरों को हवा में रखते हुए एक लंबी छलांग लगाकर पूंछ को भी हवा में सीधा रखना जानती हैं और आखिरी अंतिम चार इंच में वो अपनी पूंछ को मोड़ लेती हैं।
This not being adopted for long distance, ऐसा वो लंबी दूरी के लिए नहीं करती। Tippitty would soon overshoot her endurance and come to a halt. Tippitty जल्द ही थक जाती थी, रुक जाती थी और फिर इंड्योरेंस का मीन्स होता है कि उसके अंदर की कैपेसिटी जो है वो ख़त्म हो जाती थी। If I were near, she would make for my leg to be my shoulder in twinkling of an eye. अगर वो मुझे आसपास पाती थी तो वो मेरे पैर के सहारे मेरे कंधे तक चढ़ जाती थी। और if Brock or Don happened to be the at hand, she should spring on one of their back and get a free ride. और अगर उसके आसपास ये दोनों डॉग्स होते थे तो वो उन पर चढ़ जाती थी, लेकिन फिर वो आगे फुदक फुदक के नहीं चलती थी, थोड़ा सा केयरलेस हो जाती थी, थोड़ी सी लेजी हो जाती थी। An oak or deodar tree invariably attract her attention. लेकिन ओक का पेड़ या फिर देवदार का पेड़ अगर उसको दिख जाता था तो वो डेफिनेटली बगैर किसी सोच के उसकी तरफ अट्रैक्ट हो जाती थी। And she would make her way to extreme end of a branch. और फिर वो बिल्कुल ऊपर के छोर तक पहुँच जाती थी और पेड़ में निकली हुई यंग लीव्स, यंग लीव्स यानी जो बिल्कुल हर लीफ आफ्टर लीफ, उसको ये पत्तियाँ बहुत पसंद थी, जूसी जो होती थी, और वो उसका जूस लेकर बाकियों को फेंक देती थी। However she was quite happy of any tree or shrub found something to eat on all. और वो कोई भी पेड़ को देखकर या श्रब को देखकर खुश हो जाती थी अगर उसे कुछ भी खाने को मिल जाता था, यानी वो चूजी नहीं थी। As I have already said, Tippitty was nocturnal and woke up a little after sunset if left to herself. जैसे कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, नरेटर बोलते हैं कि मैंने आपको पहले बताया है कि तिप्ती जो है वो नॉक्टर्नल यानी रात्रिचर है और वो सनसेट होने से थोड़ी देर बाद ही जाग जाती है। Provided she did not get a good dinner, अगर उसे अच्छा डिनर ना दिया जाए, अगर उसे मनपसंद डिनर दिया जाए तो वो अच्छे से ओवर ईटिंग कर लेती है और फिर वो सुबह ही जागती है। She would be prepared to play and look about for odd and and nibble on all night through. और अगर उसको ये अच्छा खाना नहीं मिलता तो वो पूरी रात खेलती रहती है और पूरी रात वो जैसे कि नॉक्टर्नल है तो वो जागती है। I very soon discovered that a good feed just before I went to bed had the effect of making her sleepy too. मैंने बहुत जल्दी ही इस बात की खोज कर ली कि अगर उसे अच्छा भोजन, उसके मनपसंद भोजन दिया जाए और वो ओवर ईट कर ले या फिर वो अच्छे से खा ले तो मेरे सोने के साथ साथ वो भी सोने चली जाती है।
On custard night Tippitty would invariably overeat. जिस दिन उसे कस्टर्ड दिया जाता था रात को डिनर में, उस दिन वो डेफिनेटली ओवर ईट करती थी। That mean sleepy solidly till the early hours of the morning, जिसका मतलब ये होता था कि वो सुबह तक अच्छे से सोती थी। She very seldom woke me during the night, और फिर मुझे रात में वो बहुत कभी कदार ही जगाती थी। As a rule I would wake to find a warm soft furry ball curled against my neck. और जब मैं जागता था तो मैं पाता था कि मेरे आसपास कुछ गर्माहट, सॉफ्ट सा फरी सा बॉल जो है वो मेरे गले के आसपास लिपटा हुआ है। But occasionally awaking would be much ruder and I would found Tippitty having a lovely game with my toes, my ears, my hair. लेकिन अक्सर मुझे ऐसा भी पता लगता था कि जब मैं जागता था तो Tippitty मेरे बालों के साथ, मेरे अंगूठे के साथ, मेरे कानों के साथ खेल रही होती थी। There was something extraordinary fascinating about her every movement and her little chirrup of pleasure was very sweet to hear. उसकी हर हरकत में कुछ असाधारण रूप का आकर्षण था और उसकी खुशी की छोटी सी छोटी चहचहाहट सुनना भी बहुत अच्छा लगता था। Tippitty had an assortment of calls. Her growl was most alarming and would have done credit to an animal 10 times her size. Tippitty के पास तरह तरह की कॉल थी और उसकी घुर्राहट जो थी वो सबसे खतरनाक थी। उसके अपने आकार से 10 गुना बड़ा जानवर को वो मात देती थी। She had a temper of her own. Temper यानी गुस्सा। उसका अपना गुस्सा जो था वो तो बिल्कुल बहुत भयानक था। I am sorry to say, narrator कहते हैं मुझे खेद है ये कहते हुए, which every member of household, master and dogs included, had occasion to remember, कि घर का हर सदस्य, मालिक से लेकर कुत्तों तक हर कोई शामिल है जिसने उसके गुस्से का सामना किया है, उसको याद है कि किस तरीके से वो गुस्सा करती है। It showed for a second and was gone again as suddenly as it had been roused. But in that instant her sharp claws had torn some offending hand and her terrible teeth had sent a dog howling out of the room. वह एक सेकंड के लिए दिखाई दी और फिर उसी तरह अचानक गायब हो गई जैसे उसे जगाया गया था, लेकिन उस पल में उसके तेज पंजों के आक्रामक हाथ जो हैं वो घायल कर दिए थे और उसके भयानक दांतों ने कुत्तों तक को कमरे से बाहर निकाल दिया था।
Poor Tippitty, her end was tragic in the extreme. उसका अंत कैसे हुआ? उसका अंत बहुत दुखद था। नरेटर कहते हैं बेचारी Tippitty, उसका अंत जो था वो बहुत दुखद दुखद था, दुखद यानी दुख से भरा हुआ। We hope it was also painless. हम उम्मीद करते हैं कि वो दर्दनाक ना रहा हो, लेकिन ऐसा नहीं था। जिस हालात में उसकी मृत्यु हुई वो काफ़ी दर्दनाक थी। She had been tied up just before dinner. जैसे कि उसे हमेशा बांधा जाता था, उस दिन भी उसको डिनर से पहले बांध दिया गया था। But somehow the end of the chain had got unfastened from the leg of the chair. पर पता नहीं कैसे जिस चेयर से उसको बांधा गया था वो खुल गई। I heard her hopping about on the board of the veranda and dragging her chain behind her. मैंने जब ये आवाज़ सुनी उसकी उछल कूद की, जो कि बरामदों में चेन के साथ हो रही थी, क्योंकि चेन उसके गले से बंधी हुई थी। मैंने जब आवाज़ सुनी तो मैंने उसका पीछा किया। I went out to bring her back. मैं वहाँ गया उसे वापस लाने के लिए। But in that instant something flashed past me. लेकिन मैं इससे पहले कुछ कर पाता, मेरे सामने कुछ शॉक्ड हुआ। There was a tiny squeal. वो एक छोटी सी चीख, चीख कैसी? And a poor fox had poor Tippitty in its relentless jaw. जो Tippitty थी वो लोमड़ी के जबड़े में दबी हुई थी, उसने कस के उसको दबा रखा था, बिल्कुल भी दयापूर्वक नहीं, बिल्कुल निर्दयता से उसने उसको दबा रखा था। हर डेथ वॉज एवेंज्ड, और इस तरीके से Tippitty की मृत्यु हो गई। उसकी मृत्यु का बदला तो लिया जाएगा, लेकिन किसी दूसरी कहानी में, एक अलग कहानी में। तो ये जो स्टोरी थी, ये इसका explanation था। आपको कैसा लगा ये कमेंट।
पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।